हाई एवरीवन वेल्कमिंग अल अफ यू तो जीनियस प्रोफेसर इस इस मी यूर अभीशेक साह यूर मास्टर इचर अफ केमिस्ट्री सो बच्चो आज हमनों डिसकस कर रहा है M.H.T. C.E.T. के पेपर पैटन के बारे में वीडियो स्टाट करने से पहले आपको बोलना चाहूँगा बोड एक्जाम को लेकरके विल्कुल भी टेंशन मतलो करेंट सिच्वेशन को देखते हैं बस मैं आपको कहना चाहूँगा 15 से 20 दिन दुख जो बोड एक्जाम सापके में जो रहता है ना कोश्चन सो आपको एमची की टाइप में आएगा यानि कि एक कोश्चन रहेगा उसके चार आप्शन रहेंगे उसमें से आपको करेक्ट वाले आप्शन को टिक करना है पहली चीज आपको क्लियर हो गया अब सेकंड देखो इच पेपर के लिए आपको 90 मिनिटस रहेगा जयानि कि मैथमेटिक्स के लिए आपको 90 मिनिटस मिलेगा फिजिस केमेस्टि ये दोनों को दोनों एक ही पेपर में आता है तो इन दोनों के लिए आपको 90 मिनिटमे अगर आप बाई-वालोजी को देना चाओँगे तो फिर बायोजी के एक्जाम में भी आपको 90 minutes ही मिलने वाला है इपना clear हो गया second चीज अब देखो third चीज के बारे में बात करते हैं इसके syllabus के बारे में तो आपको 11th class का आपका 20% syllabus आने वाला है नीट लेवल का difficulty रहेगा मतलब लो बता रहे कि paper hard रहेगा पड़ में मेरे experience से बता रहा हूँ आपको जही में से और नीट लेवल से paper easy रहता है और यहां पर ना कोई भी negative marking यह समझ पार हो क्या अगर आपके पास 10 minute बचा है last का ठीक है और आपके 20 questions बचे भी है अगर आपको नहीं भी आ रहा है ना तो negative marking है नी तो आप तुक्का मार देने का उसमें से पता चला खुछ ना कुछ questions तो सही निकलेंगे इतना तो है ना इतना थोड़ा सा कभी भी positive thinking रहेगे अब यहां पर देखो application based रहेंगे questions मतलब अगर आपने कोई भी theory part पढ़ लिया जैसे human art के ब बारे में आपको कितना पता सकते हो उसके बारे में ऐसा मतलब एपर easy रहता है जादा hard नहीं रहता है इतना समझ लेना अब यहां पर देखो इन्होंने काया कि पूरा का पूरा entire syllabus नहीं बोला है इन्होंने जो हम लोगोंने reduce बोला है कि बच्चों को की नहीं पढ़ना और 40 questions आएका 12 standards से यानि कि total question देखो बच्चों कि इतना हो गया 50 हो गया अब यहां पर आपको 90 minute मिलने वाला है यह तो मैं आपको अल्यडी बदा चुक हो अब यहां पर एक important ची ध्यान में रखना एक question 2 mark का है समझ बार हो एक question 2 mark का मतलब बहुत ही अच्छा है scoring ए तोड़ और 40 questions आएगा 12 standards से तो मतलब यहां पर total question हो गया 50 और यह रेखो chemistry में 10th question और 40 यानि कि यह भी 50 तो total 200 questions रहेगा याद रहेगा 200 questions में से आप देखते कितना score कर सकते हो I hope आप लोग 195 के ओपर crack or score करने का easy हो जाएगा टेशन नी यहां पर देखो इतना clear हो गया PCM के बार में ह आइदर हो जाएगा biology तो मैं आपको बोलता हूं कि आप दोनों भी दे सकते हो तो दोनों दो समझ में आया ना अगर आपने 12 में PCMB यह आपका main subject है तो आप दोनों भी दे सकते हो PCMB दोनों भी एक साथ भी दे सकते हो यह भी आद ध्यान में रखना ठीक है तो मैं आपको prefer कर हो रहा है mathematics में फायदा हो रहा है आपका maths भी अच्छा है तो आपको double फायदा हो रहा है तो आप दोनों में से कोई भी दे सकते हो I hope आपको समझा होगा बाल अब नीचे की तरफ चलते हैं हमनों 11th के syllabus पर आ जाते है physics में इन्होंने बोला है कि motion in plane आएगा laws of motion gravitation देखो easy chapter ह semiconductor electrostatics यह सब easy chapter से chemistry में देखो basic concept वे लोग पूछेंगे structure of atom किसने डिसकॉल क्या proton neutron होई सब एकदम easy question आता है तो इसके लाद SES and liquid state basic principles techniques of chemistry adsorption and collide अच्छा chapter है इसको अच्छी से मैं practice करना इसमें से अच्छो question आते है और hydrocarbon यानि की organic chemistry से लोग थोड़े बहुत basic question पूछेंगे करना यानि की formula पढ़ लेना स्ट्रेट लें अपने नाइंत में पढ़ा था circle फिर इसके बाद measures of discussion यह पूरा का पूरा एक बार रीड कर लेना और फिर देखो biology में देखो पता नहीं चल रहा उनका और देखो board exams तो cancel कर देंगे तो फिर इतना कुछ जादा effect नहीं पड़ेगा पर entrance यह लोग लेंगे ही लेंगे थी कि आपको entrance anyhow देना ही लेना है और मैं आपको एक और चीज़ बताता है वहाँ पर 12th के board exams हो चुके तो आप सोचिए अब उन बच्चों का 12th का board exams हो चुक है तो लोग क्या attention 3 है तो लोग सिफो सिफ entrance के लिए अच्छी तरीके से तैयरी करेंगे तो need tweet यह सब JEE यह सब के पीछे आप भी अच्छी तरीके से लग जाओ और अच्छी तरीके से प्रिपेर करो मेरे बोलने का मतलब यह है अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है न तो आप यह social media platform है इस पर मुझे आप contact कर सकते हो और यह ने को यहाँ पर मेरा Instagram ID है इस पी आप चाओ तो मुझे follow कर सकते हो and stay connected with genius professor और जाने से पहले ब अच्छो वीडियो को जरूर शुर करो कि यह knowledge वाला वीडियो तो यह जितने वच्छों तक पहुचाओगे उतना अच्छा है और सबको बलो कि सर बता रहे हमारे की entrance के लिए अपनों को तयारी शुरू कर देनी इच्छिया आप भी करो और दोस्तों से भी करवाओ थैंक यू सो मुच फो वाचिंग मैं वीडियो